Exercise 1.1 Question number 1 is Fill in the blanks 1 lakh is equal to dash 10,000 तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं 1 lakh कैसे लिखते हैं Indian number system में 1s, 10s, 100s, 1000, 10,000 and lakh तो जो lakh है उसके उपर लिखो 1 और बाकी सब के आगे उपर लिख दो 0 ये हो गया हमारा 1 lakh 1 lakh में कॉमा कैसे लगाते हैं Indian number system में Right side से 3 digits के बाद कॉमा फिर 2 digits के बाद कॉमा ये बन गया हमारा 1 lakh This is fine Next लिखेंगे 10,000 फिर से लिखते हैं 1s, 10s, 100s, 1000 10,000 So 10,000 के उपर लिखेंगे 1 बाकी सब के उपर लिखेंगे 0 Right side से 3 digits के बाद लगेगा कॉमा Indian number system में तो ये बन गया हमारा 10,000 This is fine अब हम देखते हैं Left side में कितनी 0s है Right side में कितनी 0s है Left side में कितनी 0s है 1, 2, 3, 4, 5 तो हमारे पास कितनी 0s हैं 5 0s Right side में 1, 2, 3, 4 4 0s हैं तो अगर हम यहाँ पे 10 से multiply कर दे तो हमें left side मिल जाएगी इसका मतलब क्या हुआ 1,000,000 is equal to 10 times 10,000 तो हमारा अंसर क्या हो गया 10 Easy Next question is 1,000,000 is equal to dash 1100 1,000,000 क्या है International number system अब हम लिखते हैं International number system में 1s, 10s, 100s, 1000, 10,000, 100,000, million ऐसे ही होता है International number system Million के उपर लिखेंगे 1 Because 1 million है बाकि सब के उपर लिखतो 0 International number system में Right side से 3 digits के बाद लगेगा कॉमा फिट से 3 digits के बाद लगेगा कॉमा तो ये बन गया हमारा 1,000,000 1,000,000 Is it fine? Right side में है 100,000 फिर से हम लिखते हैं 1s, 10s, 100s, 1000, 10,000, 100,000 100,000 के उपर लिखो 1 बाकि सब के आगे? सब के उपर लिख दो 0 International number system में Right side से 3 digits के बाद लगेगा कॉमा फिर से 3 के बाद कॉमा लगता है तो ये हमारा क्या बन गया? 100,000 This is fine अब हम काउंट करेंगे number of zeros Left side में कितने zeros हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 zeros है Right side में 1, 2, 3, 4, 5 5 zeros हैं तो अगर हम इदर right side को 10 से multiply कर देंगे तो left मिल जाएगा इसका मतलब 1,000,000 is equal to 10 times 100,000 तो हमारा का answer क्या आ गया? 10 Easy? Next question 1 करोड is equal to dash 10 lakh Indian number system में फिर से लिखते हैं हम 1s, 10s, 100s 1000 10,000 Lack 10 lakh And करोड तो करोड के उपर लिखेंगे 1 बाकी सब के उपर लिखेंगे 0 This is fine Indian number system में कोमा कैसे डालते हैं? Right side से 3 digits के बाद कोमा फिर 2 के बाद, फिर 2 के बाद सो ये बन गया हमारा 1 करोड Is it fine? Next, 10 lakh फिर से लिखते हैं 1s, 10s, 100s 1000 10,000 Lack 10 lakh So 10 lakh के उपर लिखेंगे 1 Right side में 10 lakh है न तो 10 lakh के उपर लिखा 1 बाकी सब के उपर लिखा 0 Then right side से 3 digits के बाद लगेगा कोमा फिर 2 digits के बाद लगेगा कोमा Indian number system है न Lacks and crores वाला तो ये हो गया हमारा 10 lakh Next, क्या करते हैं? Count the number of zeros Zeros को count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 So left side में कित्ती zeros है? 7 1, 2, 3, 4, 5, 6 Right side में कित्ती zeros है? 6 तो हम क्या बोल सकते हैं? अगर हम right side को 10 से multiply कर देंगे तो left side मिल जाएगी So 1 करोड is equal to 10 multiply 10 lakh So the answer is 10 Next part 1 करोड is equal to dash million फिर से लिखते हैं हम Ones, Tens, Hundreds, Thousands, Ten Thousand, Lack, Ten Lack, Kरोड करोड के उपर लिखो 1 बागी सब के उपर लिखो 0 ठीक है? इंडियन नंबर सिस्टम में Right side से 3 के बाद कोमा फे 2 के बाद कोमा फे 2 के बाद कोमा So ये बन गया हमारा 1 करोड Right side में लिखते हैं 1 million Ones, Tens, Hundreds, Thousands 100,000, Million Million के उपर लिखो 1 बागी सब के उपर लिखो 0 और million किसमे होता है? International number system में तो 3 zeros के बाद आएगा कोमा फेर 3 digits के बाद आएगा कोमा ये बन गया हमारा 1 million ठीक है? count करो number of zeros on the left side 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 zeros है right side में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zeros है तो फिर 10 से अगर हम right side को multiply करेंगे तो left side मिल जाएगी इसका मतलब 1 crore is equal to 10 times million अब तो सबको समझ आ चुका होगा अगर आ गया तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लो next part 1 million is equal to dash lakh फिर से हम लिखते है ones, tens, hundreds million है तो कौन सा सिस्टम है international मतलब thousand, ten thousand, hundred thousand and million million के उपर लिखेंगे one बाकी सब के उपर लिखेंगे zero international number system में right side से three digits के बाद आएगा कोमा फिर से three digits के बाद आएगा कोमा तो ये बन गया हमारा one million राइट साइड में लैक लैक इस इंडियन नंबर सिस्टम ones, tens, hundreds, thousands, ten thousand and lakh लैक के उपर लिखेंगे one बाकी सब के साथ सब के उपर लिखा zero राइट साइड से three digits के बाद कोमा आएगा Indian number system में लैक फिर two digits के बाद आएगा कोमा तो ये बन गया हमारा लैक next step क्या था count the number of zeros left side में कित्ती zeros है one, two, three, four, five, six six zeros right side में one, two, three, four, five five zeros तो क्या करेंगे right side को ten से multiply करेंगे तो हमें left side मिल जाएगी so one billion is equal to ten times lakh so answer क्या हो गया ten okay I hope सब को सब समझ में आ गया अगर still कोई doubt है तो आप मुझे mail कर सकते हो okay bye bye see you in the next video